हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका हमारे चैनल वीटाव ब्लोग्स में जब हमारा हरी सब्जियां खाने का मननी करता है तो उस टाइम पे हम छोले बनाते हैं या फिर राजमा बनाते हैं तो आज मैं आप लोगों को राजमाकरी की रेसिवी बना कर दिखाने वाली हूँ राजमा करी बनाने के लिए मैंने एक कप राजमा पूरी राद विवो के रखा था तो यह बंच्छे से बीग गया है तो इसको चले बॉइल करेंगे राजमा को मैंने कूकर में डाल दिया है तो इसमें मैं दो तेज पत्ता डाल गी हूँ एक छोटा दालचिनी का तुकड़ा और एक इलाईची और उसके बाद आधा चम में इतना नमक है और फिर हम इसमें पानी डालेंगे तो एक कप राजमा है तो मैं दो कप पानी डाल र दियां करेंगे और गैस पे रखेंगे पास छे सीटी आने तक राजमा कि जब तक सीटी तो नियों रहे तो राज़ में कि जब तक सीटी हो रही है, तब तक हमुम दो करी बना लेते हैं व्लाशनीALLY, मैंने गैस पे पान रख लिया है और इसमें तेल डाल रही हूँ तो मैं प्यास को कट कर लिया है तो आप यहांपे मैं लसुन और अद्रक डाल रही हूं। तो इसको मैंने ऐसे दर दरा कूट लिया है, तो आठ दस लसुन की कलिया थी और दो इंच अधरब का तुकड़ा, इसको भी इसके साथ भूनेंगे, प्याज अच्छे से भून गया है, तो अब इसमे मैं टमाटर डाल रहे हूं, मैंने दो बड़े साइस के टमाटर को ऐसे प अब इसमे मसाले डालेंगे, तो यहां पे मैंने आधा चम्मच हर्डी पौडर लिया है, दो चम्मच भनिया पौडर, एक चम्मच लाजमेश पौडर, भूनेंगे इसको थोड़ी बे, राजमाच छेसा सिटी हो गया है, तब इसको भी खोल के चेक कर लेते हैं, एक बद च अच्छे से गला है की नहीं, ऐसे दबाएंगे, तो यह देखे, राजमाच अच्छे से गल गया है, अगर नहीं होता है, तो और दो तीन सिटीज को लगा लिजे, तो यह एक बद अच्छे से गल जाते हैं, मसाले हमारे भून गये हैं, तो अब इसमे मैं थोड़ा सा कश्म मेरी लाजमेश डाल रही हूँ, यह एक चम मश्ली हूँ मैं, इसको मिक्स करेंगे, इससे कलर अच्छा आ जाता है, और फिर थोड़ा सा पानी डालूँगी, बस और इसको ढखके थोड़ी दर पकने देंगे, मसाले हमारे भून गये, और देल भी छोड़ दिया है, तो अब इसमें हम राजमा डालेंगे, तो राजमा को मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है, और जो खड़े मसाले हमने डाले थे, वो मैंने साइड कर दिया है, तो यह हम डालेंगे नहीं सबजी में, इसको निकाल द मासालो के साथ में , राजमा यहाय राजमआ डालें लगर आठे हम पाने नमक, आप अपने ष्वादयाद सा डालेंगे मतलिखना टाली अप्कराव यह गजब कर दया है, राजमम भाने र। '' और फिर थोड़ी दर इसको बॉइल होने देंगे राजमा हमारे देखें एक दाम अच्छे से पलते हैं और इस चाब तरफ से तेल भी अच्छे से छोड़ दिया है मतलब सब पूरा अच्छे से पग गया है तो एके बड़ा चमस गरम असला डाल रही हूँ, और इसको मिक्स करेंगे और दो मिनिट इसको और पका लेंगे दो मिनिट हो गया है और अब इसमेस्में डाल रही हूँ थोड़ा सा दधनिया बारी कटा हुआ और दो हरी मिर्च ऐसे लंबे खड़े काट लिए है मैंने तो यह ऑप्शनल है उसके बाद धनिया गैस बंद कर देंगे और फिर सबसे लास्ट में मैं इसमें एक चमच घी डाल रही हूँ इसको मैं मिक्स नहीं कर रही हूं ढग दूंगे और 2 मिनिट इसको ऐसे ढख के छोड़ दूंगी दो मिनिट हो गया है और अब देखिए सबजी का कलर कितना प्यारा आया है तो इसको थोड़ा सा चला लेंगे इसमें मैंने घी जो है सबसे लास्त में इसलिए डाला है कि इसके जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है तो अब आप इसको या तो रोटी या पराठा या फिर नान या फिर जीरा राइस जीरा राइस से लोग ज्यादा इसको पसंद करते हैं तो आप इसको किसी भी च खालू मैं तो इस तरह से एक बार राजमा जरूर ट्राइ कीजिए आपको बहुत पसंद आएगा तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कीजिए और अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज